वाड़ी का विकास फंसा है राजनीति में। वाड़ी पालिका के पाँच साल बाद भी शहर के विकास का कोई रास्ता नहीं। वाड़ी के विकास प्रस्ताव के कारण विकास रुक गया है।
वाड़ी ग्राम पंचायत को नगर परिषद में पारित हुए पाँच साल हो गए हैं, लेकिन वाड़ी शहर में अभी भी बुनियादी सुविधाएँ उपलब्ध नहीं है। केवल सीमेंट सड़कों और बगीचा पार्क को बचाया गया है। कई प्रस्तावों में देरी के कारण वाड़ी का विकास गतिरोध में आ गया है। वाड़ी एक लाख की आबादी वाला शहर है। नगर पालिका को पाँच साल पूरे हो चुके हैं। अब अगले पाँच वर्षों के लिए चुनाव होने की तैयारी शुरू है, लेकिन समस्या अभी भी बनी हुई है। डंपिंग यार्ड, सरकारी अस्पताल, भूमिगत गटर लाइन, साप्ताहिक बाजार के लिए जगह नप का अपना बाजार, पार्किंग हब अभी भी यह बड़े पैमाने पर समस्या है। जिला परिषद स्कूल और स्वास्थ्य विभाग का विकास भी लंबित है। तबादला न होने से शिक्षा विभाग और स्वास्थ्य विभाग को नुकसान हो रहा है। शहर आबादी को ध्यान में रखते हुए एक सरकारी अस्पताल होना चाहिए था, लेकिन नहीं होने से आम नागरिकों को निजी अस्पतालों में उपचार कराना पड़ता है। अस्पताल के लिए कई प्रयास किए गए, लेकिन जगह नहीं मिलने से अस्पताल का प्रस्ताव आज भी बंद टोकरी में पड़ा है। कोरोना काल में नागरिकों को उपचार नहीं मिलने से करीब 25 लोगों की मृत्यु भी हुई है। शहर में कोई सरकारी अस्पताल नहीं है, इसलिए कई निजी अस्पताल व्यवसाय नागरिकों को लूट रहे हैं। यह बहुत बड़ी त्रासदी है कि एक लाख से अधिक आबादी वाले शहर में कोई सरकारी अस्पताल नहीं है। ग्राम पंचायत के समय 30 बिस्तरों वाले अस्पताल को मंजूरी दी गई थी, लेकिन वाड़ी नगर परिषद के कारण प्रस्ताव बैलेंस शीट में फंस गया, जिससे अस्पताल नप और जिला परिषद के बीच बस गया और वाड़ी में स्वास्थ्य समस्याएँ पैदा हो गई। वाड़ी शहर और एमआईडीसी एक प्रमुख परिवहन केंद्र है। देश में सबसे बड़ा परिवहन केंद्र होने के नाते इसमें बड़ी संख्या में वाहन है, लेकिन वाड़ी में पार्किंग स्थल नहीं है, इसलिए बाहर से आने वाले वाहनों को वाड़ी में खड़ा किया जाता है, जो कि यातायात को बाधित करता है। इसलिए दिन के दौरान दुर्घटनाएँ भी होती है। गाँव में एक परिवहन प्लाजा का निर्माण करना आवश्यक हो गया है। हाल ही में डीसीपी ने अवैध पार्किंग को हटा दिया, लेकिन यह कब तक चलेगा? वाड़ी से हर दिन लगभग 10 से 11 टन कचरा निकल जाता है, लेकिन यह समस्या आज एक गंभीर समस्या बन गई है, क्योंकि स्थानीय नेताओं ने वर्षों से इस मुद्दे पर ध्यान नहीं दिया है। घरों से निकलने वाले कचरे को शहर के बाहर डंप किया जाना चाहिए, लेकिन शहर के निजी खानों में ही कचरा डंप किया जा रहा है, जो शहर के लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करता दिख रहा है। वाड़ी में कचरे की बड़ी समस्या है। नागरिक आम्बेडकर नगर में कचरा संग्रहण पर आपत्ति जता रहे हैं। शहर में कोई स्थायी कचरा डंपिंग नहीं है। अस्थायी कचरा निपटाने से समस्याओं पर पर्दा डाला गया है। प्रधानमंत्री का सपना स्मार्ट सिटी है और इस संदर्भ में वाड़ी शहर शून्य है। शहर के स्मार्ट शहर के लिए एक लक्ष्य और योजना निर्धारित नहीं की है। शहर में प्रदूषण और स्वच्छता व्याप्त है।
स्मार्ट सिटी के लिहाज से वाड़ी शहर सफेद हाथी बन गया है। नाग नदी की उत्पत्ति लावा वाड़ी से हुई है। ऐतिहासिक नाग नदी आज नाला बन गया है। नाग नदी का उगम स्थल वाड़ी का लावा है। इस नदी पर मकान बनाने के कारण नदी नाला बन गई है। nagpur में नाग नदी पर विकास हो रहा है। लावा से वाड़ी हाईवे तक तीन किलोमीटर तक सुरक्षा दीवार बनाने की मांग की है। नागरिकों को दूषित पानी पीने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। वाड़ी शहर में पानी की समस्या हल हो गई है। महाराष्ट्र जीवन प्राधिकरण ने तेरह करोड़ रुपए की एक योजना तैयार की है और इसका काम लगभग पूरा हो चुका है, लेकिन इसका उद्घाटन नहीं किया गया। पानी उपलब्ध है, लेकिन लोग दूषित पानी पीने को मजबूर है। सीवर योजना नहीं होने के कारण वाड़ी शहर में जल निकासी नहीं है। थोड़ी सी बारिश से शहर जलविहीन हो जाता है। कहा जाता है कि उस योजना के लिए सरकार को पचहत्तर करोड़ रुपए का प्रस्ताव भेजा गया है। यह कहना मुश्किल है कि इसे लागू किया जाएगा या नहीं। शहर के विकास की जिम्मेदारी स्थानीय नेताओं की है, लेकिन पिछले पाँच सालों में वार्ड का बहुत कम विकास हुआ है। पूरे वाड़ी शहर का विकास राजनीति में निहित है। अगर शहर के नेताओं ने जोर दिया होता तो nagpur मेट्रो सिटी का जुड़ाव मेट्रो शहर आज बन जाता। वाड़ी शहर अपने विकास के लिए प्रसिद्ध शहर रहा होता। वाड़ी शहर जो 25 वर्षों से प्रसिद्ध है, अगर वाड़ी शहर के नेतागण ने ठान लिया है तो वाकई ही शहर का विकास हो जाता था। लेकिन शहर की प्रगति नहीं हुई है क्योंकि राजनीतिक दलों के नेताओं ने विकास की उपेक्षा नहीं की है। प्रदूषण, दूषित पानी की आपूर्ति, बेरोजगारी, पार्किंग की समस्या, खुद का बाजार, छात्रों की शिक्षा, सांस्कृतिक विरासत, खेल, स्मार्ट सिटी, ग्रीन सिटी, बिजली की आपूर्ति, गौठान, वार्ड विकास कार्य, स्थिर सड़कें, नाग नदी स्वच्छता, अगर सभी समस्याएं जैसे डिवाइडर पर पेड़ पौधे लगाए गए, वाड़ी शहर विकास के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा चर्चा में रहा होता। यह राजनीतिक नेताओं द्वारा अक्षमतापूर्ण अनदेखी की गई थी, इसलिए वाड़ी का विकास नहीं हुआ है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।